बावी, बावी, एमेले साहब, सम्मानित मंच, उपसित मेरे सभी युवाज साथियों, ये अभी जगने की बेला है, अभी सोने की टाइम नहीं है, ये सुरेंदर सिंग्जी ने आप सभी युवाज को जगा दिया है, आप सभी को एक चेलेंज दिया है, कि ये बाप नहीं कर सका, तो बेटा क्या करेगा, वो जहां भी जाते हैं, जो बोलते हैं, वो उन्हीं को लोटके मदब लेट उबेगा, मैं आपको इस मंच से आवाल करता हूँ, कि आज दिन तक कुंबल गर में एसी विज़े नहीं हुई होगी, वेसी विज़े आप सभी को मेहनत करके 22 जी योगेंडर सिंग जी परमार को दिलानी है, और कुंबल गर का इतिहास रचना है, मैं ग्राम पंचाई धानिन का सरपंच हूँ, मुझे इनो ने चार साल तक काम नहीं करने दिया, मैं इस मंच से आपको आवान करता हूँ, मेरे गाव के लोग यहां बेटे ह मैं 2012 में एक बामाशा के रूप में रासमन जिल्य में प्रथम आया था, मैंने मेरे गाव के विकास के लिए साथ से आथ करोर रुपया खर्चा किया था, आज ये जो है, एमेला सुरेंदर सिंगी है, जो हमने 2022 में एक प्रशाशन गाव के संग अभियान हुआ था, उस अभ साकतित लोग साथ में थे, उन्होंने ऐसा कह दिया, कि सेज जी ने अगर धानीन में स्कुल बना दी, तो क्या हो गया, हम उनको पैसा दे देते हैं, मैं इस मंस से उस सुरेंदर सिंगी को चैलेंज करता हूँ, कि तेरी मा का दूद पिया है, तो हमें अभी भी वो पैसा लो होस्पिटल का निर्मान करेंगे, और मैं मेरे परिवार की तरफ से और 25 राख रुपया उसमें दूँगा, आप में अगर हीमत है, तो वो पैसा देने की ग्रिपा करा रहे, और यह था शिक्रा, मैं मेरे माता जी और फिता जी के नाम से, वो ही पैसे में होस्पिटल, और 25 राख रुपया में मेरे परिवार की तरफ से और दूँगा, मैं आज इस मोंबे की माया नगरी में यह कोशना कर रहा हूँ, इसके अलावा, भाईयों, आपको सबको मालुम है, कि यह जूट का जेनरेटर है, और इस जूट का जेनरेटर को, आप मैंने ही बोलता हूँ, जन आपने अगर इस जूट के जेनरेटर को यहां बंद नहीं किया, तो यह बविश्य में आपके लिए एक और कलंक है, अभी साथ साल में, भाई साब लक्षमन जी ने बताये था, आप साथ साल में सरकार भी रिटायर कर देती है, तो आपको ऐसा इस कूर्शी से क्या स्वाब में लगा हुआ है, जो आप 25 साल से 30 साल से इस MLA पत के लिए लगा रहे हो, मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, क्या आज मानिगें सिपी साब जोसी नहीं होते, तो आपके खरवर चदाना को कोई नहीं पूछता, मैं आपको बोलता हूँ, कि एक सिपी साब जोसी साब यक्ति है, जो आपके समाज को बला मानिगें गने सिंग जी परमार को डिकित दिया, आज योगेंदर सिंग जी परमार को डिकित दिया, मुझे बताओ, एसी कौन सी पार्टी है, जिनोंने आपके खरवर चदाना को डिकित दिया, एसी कोई पार्टी नहीं है, जो आप के समाज को पूछे मैं आपको इसके लिए बोड़ रहा हूं कि आप इन बाई श्री योगेंदर ची परमार को जादा से जादा मतों से विजय बना के भेजोगे तो आपका डंका जैपूर नहीं भूरे भारत में बजेगा नहीं तो आपको यहीं लाम देना पढ़ेगा इनकी जीत निश्चित है जीत को कोई रोक नहीं सकता लेकिन ज्यादा से ज्यादा मतों से इनको विजय करके भेजोगे तो मैं आपको यह आश्रासन देता हूं कि यह राजस्तान सरकार में आशोग जी गेलोत को इनको मंत्री बनाना पढ़ेगा यह आप सभी युवाओं की धरक का समय देंगे इसी आशा और विश्वास के साथ मैं सभी से नम्र निवेदेन करता हूं कि आप अपने गाओं में 20 तारिक पोंचो 22 पोंचो 22 पोंचो लेकिन 25 तारिक के दो दिन पहले आपको पोंचना है और आपके यार दो सगे समंधी जितने भी टटोल सको उनको टटोल के 22 योगेंदर जी प्रमार के कांग्रेस के हाथ पे निशान कांग्रेस के निशान पे हाथ के निशान पे बटन दबा के इनको बारी से बारी मतों से विजय दिलानी है धन्यवाद